नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। चैनल पे नए तो एक बार वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों पर शेयर कर दें। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या आप जिस तरह से प्ले लिस्ट में जाते हैं उसी तरह से एक आएगा अबाउट, उसके आगे जाइएगा तो वहाँ से भी आप जाइएगा तो टेलीग्राम, जिस तरह का टेलीग्राम का लोगो होता है उसी तरह का रहेगा, वहाँ आप क्लिक करिएगा तो वहाँ से भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ ज्वाइन होने से ये फ़ायदा आपको कि एक टॉपिक जो भी यहाँ पढ़ाया जाता है वो भी टॉपिक दिया जाता है और एक अलग से भी टॉपिक दिया जाता है और उससे संबंधित जो भी प्रश्न पूछा गया UPSC, BPSC, PCS exam, SSC, railway, किसी भी एग्जाम में वो आपको वहाँ कराया जाता है उससे संबंधित, जिससे आपका एग्जाम का जो तैयारी हो वो बेहतर हो जाए। मेरा जो कोशिश रहता है कि आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दिया जाए। तो आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, एक बार विजिट करके देखिए, आपको ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं दिया जाएगा जिससे आपको यानी एक तरह से गुस्सा आएगा या किसी प्रकार का कोई भी आप शिकायत नहीं करेगा हमसे। जो भी पॉइंट दिया जाता है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होता है। तो आइए हम लोग सीधा वीडियो को शुरू करते हैं और एक बार चैनल पर नए तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों पास भी शेयर कर दें। तो आइए हम लोग सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि अनुच्छेद इक्यावन की ए, जिसमें मौलिक कर्तव्यों का वर्णन है, को किस संविधान संशोधन के तहत संविधान में शामिल किया गया था? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, किसी भी एग्जाम के लिए अगर आप तैयारी करें तो ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इससे रिलेटेड क्या-क्या पूछेगा, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि आंसर तो सामने दिया गया, अब आपको हम समझा रहे हैं। लिख रहा कि अनुच्छेद इक्यावन के ये जिसमें मौलिक कर्तव्य का वर्णन है को किस संविधान संशोधन के तहत संविधान में शामिल किया गया। तो अगर एक तो प्रश्न ये हो गया कि किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को संविधान में शामिल किया गया, तो बयालीसवां संविधान संशोधन और एक कब होता है, बयालीसवां संविधान संशोधन एक कब होता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब होता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में। एक प्रश्न ये बनेगा कि बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ, उन्नीस सौ छिहत्तर में। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, मिनी संविधान के नाम से भी जाना जाता है, लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। और बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत मूल संविधान में मूल संविधान में यानी उद्देशिका में तीन शब्द जोड़ा गया, यानी प्रस्तावना बोलिए या उद्देशिका, तीन शब्द जोड़ा गया। वो तीन शब्द कौन कौन था उसको नोट करिए। पूछ लेगा प्रश्न है कि बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा 1976 में मूल संविधान या उद्देशिका में या प्रस्तावना में कौन सा शब्द जोड़ा गया। कोई भी तीन शब्द में से एक शब्द दे देगा। ये प्रश्न पूछेगा। दूसरा प्रश्न पूछेगा कि बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत मूल संविधान में या प्रस्तावना में कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया। तो जो तीन शब्द जोड़ा गया और एक शब्द ऐसा देगा जो जोड़ा नहीं गया, तो आपको बनाना होगा। तो कौन कौन शब्द जोड़ा गया? समाजवाद, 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 पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, अखंडता, अखंडता। ये जो तीन शब्द है प्रस्तावना में जोड़ा गया था। और प्रश्न पूछेगा कि किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में। और कौन सा समिति था? स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पे। ये भी प्रश्न पूछेगा, इसको भी नोट करिए। स्वर्ण सिंह समिति, स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पे यह था बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। तो इसको नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ क्या क्या प्रश्न पूछेगा, इसमें कंफ्यूज नहीं करिएगा। प्रश्न पूछेगा किस समिति के सिफारिश पे मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया, तो स्वर्ण सिंह समिति। और अनुच्छेद कौन सा है? इक्यावन का ए। और भाग कौन सा जोड़ा गया? चार का ए, यानी चार का ए बोलिए या चार का क लिख दीजिए, भाग चार का ए जोड़ा गया और अनुच्छेद इक्यावन का ए। अगर प्रश्न पूछेगा कि मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य था या नहीं, तो आंसर क्या होगा? नहीं। तो जोड़ा कब गया? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में। आई होप कि क्लियर हो गया होगा। और शुरू में कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था? दस। और बाद में एक और जोड़ा गया छियासीवां संविधान संशोधन, उसको भी नोट कर लीजिएगा।
और ये कब हुआ था? 2002 में। ये कब हुआ था? 2002 में। और इसमें क्या जोड़ा गया था? शिक्षा का अधिकार, यानी छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में शिक्षा। और इसी संशोधन के तहत मौलिक अधिकार उसमें भी शिक्षा जोड़ा गया था छियालीसवां संविधान संशोधन 2002 में। तो इसको याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना आप स्टार लगाइए उतना कम है, क्योंकि ये प्रश्न यूपीएससी और बीपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि समाजवाद और पंथ निरपेक्षता और अखंडता यानी प्रस्तावना से प्रश्न पूछेगा ही पूछेगा हंड्रेड परसेंट। तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न चले। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भारत में आर्थिक सर्वेक्षण का प्रकाशन करता है? तो देखने से ही लग रहा वित्त मंत्रालय। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर तो ठीक होगा बयालीसवां संविधान संशोधन। इसका जो आंसर होगा वित्त मंत्रालय। इनमें से कौन भारत में आर्थिक सर्वेक्षण यानी इकोनॉमिक्स सर्वे का प्रकाशन करता है? कौन करता है? वित्त मंत्रालय। अब आता है नीति आयोग, इंपॉर्टेंट है नीति आयोग। तो इससे क्या क्या प्रश्न पूछेगा? नीति आयोग का स्थापना किस आयोग के स्थान पे किया गया? मतलब इस ये प्रश्न पूछेगा, योजना आयोग के स्थान पे किस आयोग का स्थापना किया गया? तो नीति आयोग। इससे पहले क्या था? योजना आयोग। और योजना आयोग का नाम चेंज कब किया गया? 2014 में। और 2014 में चेंज करके क्या किया गया? तो नीति आयोग। और नीति आयोग का स्थापना कब हुआ? 1 जनवरी स्थापना आपसे पूछेगा। और ये भी पूछा था कि योजना आयोग के स्थान पे कौन सा आयोग आया, तो नीति आयोग। और नाम कब चेंज हुआ? 2014 में। सारा प्रश्न पूछा है। तो 1 जनवरी 2015 में इसका स्थापना होता है। और इसका अध्यक्ष कौन होते हैं? तो वर्तमान प्रधानमंत्री। जो भी उस समय के वर्तमान मंत्री, ए, प्रधानमंत्री रहेंगे वो क्या रहेंगे? इसका अध्यक्ष यानी पदेन अध्यक्ष, तत्कालीन प्रधानमंत्री। और एक प्रश्न पूछा था, पहले उपाध्यक्ष कौन थे? नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर क्या होगा? पनगड़िया।
इसका आंसर क्या होगा? पनगड़िया। पहले उपाध्यक्ष पूछ लेता है, तो इसको भी याद रखें। ये सब सारा आपको बता दिया गया और इसका नोट भी दे दिया गया टेलीग्राम चैनल पे, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं, आप वहां से उतार लीजिएगा। स्थापना पूछेगा, इंपॉर्टेंट है। और किसका स्थान पे आया था? तो योजना आयोग। योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कब किया गया? 2014 में। ये भी प्रश्न पूछा। स्थापना कब हुआ? 1 जनवरी 2015 को। अध्यक्ष कौन होता है? तत्कालीन प्रधानमंत्री। और पहले उपाध्यक्ष कौन था? पनगड़िया, अरविंद पनगड़िया। और भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई, आरबीआई एक्ट 1934, एक्ट कब का था? 1934 का। एक्ट जो था 1934 का था, लेकिन स्थापना कब हुआ? एक अप्रैल, एक अप्रैल 1935 को। और राष्ट्रीयकरण नेशनलाइज कब हुआ? एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। अगर पूछेगा स्थापना 1 अप्रैल 1935, एक्ट कौन सा था? 1934 का। स्थापना हुआ 1 अप्रैल 1935 को। और राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, सीधा फुल फॉर्म पूछेगा, सीएसओ का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। और पीसी महालनोबिस के सिफारिश पे इसको स्थापना किया गया था। और सांख्यिकी दिवस किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो पीसी महालनोबिस, महालनोबिस के जन्म दिवस पर मनाया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। और राष्ट्रीय आय का आकलन भी यही करता है सीएसओ। और फुल फॉर्म भी पूछेगा तो सेंट्रल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन। और आय का आकलन कौन करता है? राष्ट्रीय आय का आकलन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। देखिए मेरे साथ अगर आप जुड़ रहे हैं तो इतना आप 100% श्योर रहिए कि आपको कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। प्रॉब्लम होता है आप कमेंट बॉक्स में बताइए या टेलीग्राम चैनल पर बताइए, उस प्रॉब्लम को सोल्व किया जाएगा। हम आपको नहीं तो फंसा कर, जिस तरह से आपके माँ बाप का सपना उसी तरह से मेरा भी सपना है, आप सक्सेस होइए, कहीं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको किसी तरह के फंसा कर नहीं रखा जाएगा। जो भी कंटेंट दिया जाएगा एकदम 100% एकदम आप बिल्कुल लीजिए, इससे आपको कोई भी नुकसान नहीं, फायदा छुड़ाकर नुकसान तो होगा ही नहीं। तो एकदम बिल्कुल ओरिजिनल कंटेंट है और आप देख ही रहे सामने, आपके सामने है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों पर शेयर करिए, बताइए, क्योंकि जब तक आप सहयोग नहीं करिए जब तक हम आगे नहीं जा पाएंगे। और जिस तरह से हम सहयोग करें उसी तरह से आपको भी सहयोग करना होगा, तो दोनों मिलकर सहयोग करेंगे और दोनों मिलकर आगे जाएंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न चलते हैं।
भारतीय मानक समय का निर्धारण साढ़े बिरासी डिग्री पूर्व देशांतर वाली याम्योत्तर रेखा को मानक याम्योत्तर मानकर किया जाता है। यह इनमें से किसके पास से होकर गुजरती है? तो ये तो हम आपको बताया था प्रश्न, पिछला बार प्रश्न पूछा था कि इनमें से किस राज्य से होकर, इनमें से किस राज्य से होकर भारतीय मानक समय रेखा नहीं गुजरती है। तो राज्य भी देख लीजिए, देखिए यहाँ आपको बता रहा है मैप में, ये जो आप लाइन देख रहे हैं क्या है, साढ़े बिरासी डिग्री लाइन। ये जो लाइन है कितना, साढ़े बिरासी डिग्री लाइन। कौन कौन राज्य से होकर गुजरता है? तो प्रश्न ने पूछा था कौन सा राज्य से होकर नहीं गुजरता। तो जब भी आप याद करिए कोई भी, जैसे हो गया पहाड़ी का नाम, पर्वत का नाम, नदी का नाम, आप मैप के द्वारा याद करिए, बहुत ही आसान हुआ। कोई भी जीके जिसमें स्थान के नाम पर अधिकतर नाम रहता है, तो अगर आपको मैप याद है तो समझ लीजिए कि 50 से 70% आपका जो भी जीएस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो पूछेगा प्रश्न है कौन सा राज्य होकर नहीं गुजरता, तो देखिए कौन कौन सा राज्य होकर गुजरता है। यहाँ हो जाएगा आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ और यहाँ पे हो जाएगा उत्तर प्रदेश और एक मध्य प्रदेश। देखिए ध्यान सब देखिएगा, मध्य प्रदेश से थोड़ा सा होकर गुजरते हैं। देखिए ये वाला जो आप लाइन देख रहे हैं ये यहाँ पे एक यहाँ मध्य प्रदेश से होकर गुजर रहे हैं, मध्य प्रदेश है यानी MP, MP, UP, C double H यानी छत्तीसगढ़, ओडी यानी उड़ीसा और इसको आंध्र प्रदेश यानी हम एपी मान रहे हैं आंध्र प्रदेश। इतना राज्य से होकर गुजरता है। तो अब काउंट कर लीजिए कितना राज्य से होकर गुजरता है भारतीय मानक समय रेखा, एक दो तीन चार पाँच। तो भारत में पांच राज्य से होकर गुजरता है भारतीय मानक समय रेखा। तो प्रश्न पूछा कौन सा राज्य से होकर नहीं गुजरता, तो इसके अलावा जो भी देगा उससे नहीं गुजरेगा। और गुजरेगा किससे, उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके, उसके बाद छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। और कहाँ से होकर गुजरते हैं, तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे ए है मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में, क्या है मिर्जापुर इलाहाबाद, यानी मिर्जापुर देगा या इलाहाबाद, इलाहाबाद के पास है मिर्जापुर, तो एग्जैक्ट मिर्जापुर देगा तो मिर्जापुर आंसर होगा। तो प्रश्न क्या था, प्रश्न पे चलते अब हम लोग।
ये प्रश्न है, भारतीय मानक समय का निर्धारण निर्धारण साढ़े बिरासी डिग्री पूर्व देशांतर पूर्व देशांतर वाली याम्योत्तर रेखा को मानक याम्योत्तर मानकर किया जाता है। यह इनमें से किसके पास से होकर गुजरती है? तो इलाहाबाद। क्या हो जाएगा? इलाहाबाद। इलाहाबाद या मिर्जापुर, दोनों याद रखिए। इलाहाबाद देगा ना तो मिर्जापुर देगा। इसका right answer option number A. और कितने राज्य होकर गुजरता है? पांच। कौन कौन? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और एक क्या हो जाएगा? उड़ीसा और एक आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कथन नहीं है? तो ये अगर आप कल भी प्रश्न में बताया गया था, उसके पिछले वाले में भी बताया गया था। यकृत और अग्नाशय का स्राव अमाशय में होता है। देखिए ये उल्टा प्रश्न है, अगर आप पढ़े होंगे कभी बायोलॉजी तब इस प्रश्न को आंसर कर लीजिएगा। देखने में लग रहा बड़ा लेकिन बहुत ही आसान है, देखने में सिर्फ लग रहा है बड़ा लेकिन बहुत ही आसान है। यकृत और अग्नाशय, यकृत एक उत्सर्जी अंग है। यकृत जो क्या है? उत्सर्जी अंग है। यकृत जिसको हम बोलते हैं कलेजी, लीवर। कलेजी आप जानते हैं? कलेजी, कभी मुर्गा खाए होंगे तो खाए होंगे चिकन, उसी को बोलते कलेजी, यकृत, लीवर, जो भी बोलिए। तो एक प्रकार का क्या है? उत्सर्जी अंग है। ये नहीं कि उत्सर्जन होता है, उत्सर्जी अंग खुद है तो उत्सर्जन कहाँ से होगा? ये उत्सर्जित करता है। जिसमें यकृत से पूछ पूछ लेगा किसका स्राव होता है? पित्त का। पित्त का स्राव कहाँ से होता है? यकृत से। और जमा कहाँ होता है जाकर पित्त? पित्ताशय में। अग्नाशय, अग्नाशय भी एक उत्सर्जक अंग है, उत्सर्जी अंग है। अग्नाशय से क्या स्रावित होता है? इंसुलिन। अग्नाशय के बीटा कोशिका से इंसुलिन का स्राव होता है। देखिए जो भी ये जो जवान से निकल रहा है ना, एकदम समझ लीजिए कि बिल्कुल जहर है, एकदम एग्जाम में सीधा छपेगा वही निकलता है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप बिल्कुल आराम से सुनिएगा और इसका नोट तो आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दिया, दे दिया जाता है, वहां से आप आराम से उतार लीजिएगा। अग्नाशय के बीटा कोशिका से किसका स्राव होता है? इंसुलिन का। और यकृत से पित्त का। और पित्त जाकर जमा कहाँ होता है? पित्ताशय में। इसमें कंफ्यूज नहीं करिए। तो ये बोल रहा है कि यकृत और अग्नाशय का स्राव अमाशय से होता है, तो ये तो हो जाएगा गलत। अमाशय कहने का मतलब स्टोमेच, जो अंदर वाला पेट, अंदर का जो होता है एरिया, उसको बोलता है अमाशय, यानी स्टोमेच इंग्लिश में। तो इसका तो right answer option number A सही है, गलत चुनना आपको। देखिए बोला कथन नहीं है सही, तो ऑप्शन ए राइट होगा। अब ऑप्शन हम लोग बी के बारे में बात करते हैं। गैस्ट्रिक ग्रंथियां, गैस्ट्रिक ग्रंथियां यानी गैस्ट्रिक ग्रंथियां आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और पेप्सिन एंजाइम और श्लेष्मा मुक्त करती है।
श्लेष्मा मुक्त करती है। ठीक है, देखिए अगर आपको ये तीन ऑप्शन नहीं भी मालूम है ना तो इस प्रश्न का आप आंसर कर सकते थे अगर आपको यकृत और अग्नाशय के बारे में मालूम है। श्लेष्मा जैसे हम बोले बताए थे कल, म्यूकस आमाशय की अंदरूनी परत को अम्ल से बचाता है। तो कल हम बताए थे कि देखिए म्यूकस क्या होता है, जो आमाशय का अंदरूनी परत, आमाशय जिसको हम बोलते हैं स्टोमेच, जो पेट जो होता है नीचे अंदर जो होता है आमाशय, तो उसके जो अंदरूनी जो परत पे क्या चढ़ा रहता है, म्यूकस नामक चिपचिपा द्रव टाइप का चढ़ा रहता है। तो हम लोग का क्या होता है, भोजन जब भी खाते हैं तो उसके जस्ट आधा घंटा पहले, यानी इसलिए हम लोग को भोजन टाइम से खाना चाहिए, नहीं तो इससे बीमारी हो सकता है। क्या होगा उसके बारे में भी सुनिए। तो भोजन हम लोग को टाइम से खाना चाहिए, तो टाइम से जैसे मान लीजिए आपका रूटीन है नौ बजे खाने का, तो जस्ट उसके आधा या बीस मिनट पहले हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव होता है। क्यों? भोजन को पचाने के लिए। अगर आप टाइम पे खाना नहीं खाइएगा तो क्या होगा, ये जो परत है म्यूकस, जिसको हम हिंदी में बोले श्लेष्मा जो चढ़ा रहता है, उसको क्या करता है, नष्ट करना स्टार्ट कर, मतलब डेली कुछ ना कुछ प्रभाव पहुंचाएगा। और धीरे धीरे प्रभाव पहुंचाते पहुंचाते जब आप डेली यही करिएगा, मतलब डेली टाइम पे खाना नहीं खाइएगा, तो क्या करेगा, परत को नष्ट कर देगा, जिससे क्या होगा, पेट में गैस बनना स्टार्ट हो जाएगा। और इसका इलाज नहीं है, मतलब आपको पूरा लाइफ दवाई खाना पड़ेगा। तो इसलिए आप अभी से ही अभी से ही क्या हो जाइए, सतर्क हो जाइए और टाइम पे खाना खाइए। ये नुकसान है अगर आप टाइम पे खाना नहीं खाते हैं तो इससे क्या हो जाएगा, आपका जो परत है नष्ट हो जाएगा, ये जो म्यूकस का, और क्या बनेगा, पेट में गैस। तो ये आपको कल भी बताए थे। अगला क्या, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को आसान बनाने के लिए एक अम्लीय माध्यम का निर्माण करता है। लिख रहा है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पेप्सिन एंजाइम की क्रिया को आसान बनाने के लिए अम्लीय माध्यम का निर्माण करता है। तो ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। क्या है, ये भी सही है। तो ये जो तीनों ऑप्शन सही अगर नहीं भी मालूम रहेगा ना, तो आप पहला ऑप्शन के बारे में अगर जान रहे थोड़ा सा भी यकृत और अग्नाशय के बारे में, तब बिल्कुल इस प्रश्न को आसानी से कर लीजिएगा। तो अगला प्रश्न पर चलते हैं। विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सत्रह जून। विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? सत्रह जून। पांच जून पर्यावरण दिवस, पर्यावरण दिवस।
पर्यावरण, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून। और हम आपको बताए थे 22 का आंकड़ा, अगर पूछेगा 22 मार्च तो 22 मार्च को क्या माना जाता है? पृथ्वी में सबसे पहले क्या था? जल, विश्व जल दिवस, जल दिवस हम लिख दे रहे हैं जल दिवस। उसके बाद आएगा क्या? अप्रैल, 22 अप्रैल। देखिए 22 का आंकड़ा हम आपको याद रखना, 22 अप्रैल, 22 मार्च, 22 मई, ये तीन है। देखिए यहाँ लिखते हैं हम लोग पेज लेकर, ये मान लीजिए 22 का आंकड़ा है, आएगा 22 मार्च, 1 मिनट, 22 मार्च, 22 अप्रैल और 22 मई। तो 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस। उसके बाद क्या होगा? जल पे बनेगा पृथ्वी, यानी शुरू बार क्या था? सबसे पहले क्या था? पृथ्वी, यानी जल था। उसके बाद क्या बना? पृथ्वी, यानी पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस। उसके बाद पृथ्वी पे क्या आएगा? जीव जंतु जितने भी पेड़ पौधे ये सब हो जाएंगे, तो बनेगा विविधता, यानी जैव विविधता, जैव विविधता। तो पूछेगा विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल। जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? 22 मई। ये तीनों याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला प्रश्न पे चलते हैं और आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, क्योंकि ये सब बता दिया गया आपको, जितना भी इंपॉर्टेंट डेट है वो बता दिया गया। पर्वतमाला व्यवहारिक रूप से उत्तर और दक्षिण भारत के बीच की सीमा का निर्धारण करती है, यानी बताना आपको कि कौन सी पर्वतमाला है जो उत्तर और दक्षिण भारत के बीच को यानी बांटती है दो भागों में, यानी उत्तर भारत और दक्षिण भारत, तो उसी को हम क्या बोलेंगे? सीमा निर्धारण करती है। मतलब कौन सी जो पर्वत है उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बीच का सीमा निर्धारण करती है, यानी निर्माण करती है। तो इसको भी समझना होगा मैप से। देखिए यहाँ ये क्या है, यहाँ देखिए बिंद, बिंद श्रेणी यानी बिंद रेंज, और नीचे होगा ये हो गया विंध्य रेंज। और ये जो आप देख रहे हैं, देखिए ये वाला, ये है विंध्य रेंज और ये है सतपुड़ा, सतपुड़ा रेंज। हिंदी में लिख दें क्या दिक्कत है, सतपुड़ा लिख लीजिएगा, सतपुड़ा श्रेणी और ऊपर है विंध्य श्रेणी। एक है सतपुड़ा श्रेणी और एक है विंध्य श्रेणी। तो ये आप लोकेशन देख लीजिए। और एक बीचों बीच से नदी गुजरती है, नर्मदा नदी। तो प्रश्न पूछेगा कि विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी श्रेणी के, विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के बीचों बीच से होकर कौन सी नदी गुजरती है, तो नर्मदा नदी। ये आप देख रहे हैं नर्मदा। तो हम आपको बताया था ताप और नरम, नर्म। तो ताप देंगे किसी भी चीज को तो क्या आता है, मुलायम यानी नर्म होता है। तो ताप हो जाएगा नीचे, और अरे जैसे हम लोग खाना बनाते हैं तो ताप ऊपर से थोड़ी देते हैं, नीचे से देते हैं। तो ताप नीचे से देंगे तो क्या होगा, नरम होगा। तो ताप्ती होगा नीचे, ऊपर हो जाएगा नर्मदा नदी। तो जो नर्मदा नदी है विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के बीचों बीच से होकर गुजरती है और निकलती कहाँ से, अमरकंटक से। और एक अमरकंटक से एक और नदी निकलती है सोन, जो जाकर गंगा मिलती है और दक्षिण तरफ जाती है, मतलब इस साइड। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और दो ऐसा नदी है, सत सतपुड़ा का है, सतपुड़ा नदी नहीं है। देखिए नर्मदा और ताप्ती जो क्या बनाती है, एक्सचूरी, यानी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। अब से प्रश्न पूछेगा ऐसा कौन सी नदी है जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, क्या बताएंगे, सतपुड़ा, सॉरी सतपुड़ा बुला रहा है, वो सतपुड़ा श्रेणी है, नर्मदा नदी और ताप ताप्ती नदी। क्या है, डेल्टा का निर्माण नहीं करते तो क्या बनाते हैं, एक्सचूरी। इसको आप याद रखिएगा। और ये बंगाल के खाड़ी में जाकर नहीं गिरती है, मतलब उल्टा प्रवाहित, सभी जो नदी इधर प्रवाहित होती है यानी बंगाल के खाड़ी में जाकर गिरती है, लेकिन यह कहाँ गिर, गिरती है जाकर, खंबात की खाड़ी में। तो इसको आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न चलते हैं, प्रश्न देखते हैं कि अब इसमें क्या है, और भी समझ सकते हैं। यहाँ मैप आपको लगा दिए हैं समझाने के लिए, देखिए तो, तो समझ ही गए क्या है। देखिए ये विंध्य श्रेणी है, ये सतपुड़ा श्रेणी और बीच में नर्मदा नदी। और भी देख सकते हैं, देखिए ये कौन सा नदी है, ये जो नदी जा रही है नर्मदा नदी, और ऊपर कौन सी श्रेणी है, विंध्य श्रेणी, और नीचे कौन सी श्रेणी है, यहाँ पे सतपुड़ा श्रेणी।
प्रश्न क्या था? हाँ, पर्वतमाला, पर्वतमाला व्यवहारिक रूप से उत्तर और दक्षिण भारत के बीच की सीमा का निर्माण करती है, तो कौन से पर्वतमाला है? विंध्य श्रेणी। समझ में नहीं आता एक बार आप फिर से देखिए, ये यहाँ समझ में आ जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं ये तो सतपुड़ा है, लेकिन ये जो आप देख रहे हैं देखिए ये पूरा निर्माण करना दो भागों में बांट देती है भारत को, ठीक है। तो आप इसको ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Shivalik, Himadri, Sahyadri सभी जो भाग है हिमालय श्रेणी यानी हिमालय पर्वत का भाग है। शिवालिक हो गया, हिमाद्री हो गया, सह्याद्री। सह्याद्री हिमालय पर्वत नहीं, आप इसको कई, ये जो आप पश्चिमी घाट देख रहे हैं, पश्चिमी घाट को हम लोग उसी को क्या बोलते हैं? सह्याद्री। अन्य नाम क्या है? पश्चिमी, जो पश्चिमी घाट का जो पर्वत है उसको क्या बोलते हैं? एक है पूर्वी घाट, एक पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट का अन्य नाम है सह्याद्री। आप इसको याद रखिए, ये भी प्रश्न पूछेगा। और बाकी शिवालिक और हिमाद्री किसका भाग है? तो हिमालय का। मजा आ रहा है या नहीं आ रहा? अगला प्रश्न है कि भारत में प्रवाही योजनाएं, रोलिंग प्लान, अगर आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रहा तो इंग्लिश में आपको समझ में आ जाएगा। रोलिंग प्लान लागू किए जाने के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जिसको हम बोलते हैं अनवरत योजना। अनवरत योजना के नाम से जाना जाता है, अनवरत योजना। और ये कब स्टार्ट हुआ था? 1978। और इस समय के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई। प्रधानमंत्री कौन था? मोरारजी देसाई। कौन थे? मोरारजी देसाई। उस समय के प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। देखिए अनवरत योजना कहने का मतलब एक लंबी समय तक योजना चले, मतलब एक बहुत ही लंबी समय तक योजना को हम लोग क्या बोलते हैं? अनवरत योजना, जिसको रोलिंग प्लान। तो सीधा प्रश्न आपसे पूछेगा कि रोलिंग प्लान जो लागू किया गया था किस प्रधानमंत्री के समय में लागू किया गया था? मोरारजी देसाई। या प्रवाही योजना, अनवरत योजना, तो क्या हो जाएगा? मोरारजी देसाई। और किस पार्टी से संबंधित है? जनता पार्टी। जनता पार्टी की सरकार के द्वारा लगाया गया था, यानी मोरारजी देसाई के द्वारा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री। लाल बहादुर शास्त्री ताशकंद समझौता में मृत्यु हो गया था। जय जवान जय किसान का नारा कौन दिए थे? लाल बहादुर शास्त्री।
अगला प्रश्न पर चलते हैं। चिपको आंदोलन इनमें से किससे संबंधित था? तो सबसे पहले आता है कि चिपको आंदोलन हुआ कब था? उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर। और उस समय के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी थी। तो ये चिपको आंदोलन था, जो चिपको आंदोलन ये क्या था? तो जो चिपको आंदोलन था उस समय के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, तो नगरीकरण किया जा रहा था। क्या किया जा रहा था? नगरीकरण यानी नगर बसाया जा रहा था। तो नगर बसाया जा रहा था तो वनों का क्या किया जा रहा था? कटाई। और ये हुआ कहाँ था? चमोली जिला, चमोली जिला, जिला का नाम था चमोली। और उस समय कहाँ था? यूपी में। लेकिन अभी कहाँ वर्तमान में? वर्तमान में कहाँ? उत्तराखंड, उत्तराखंड। वर्तमान में कहाँ? उत्तराखंड में। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं करिए, उत्तराखंड वर्तमान में कहाँ? उत्तराखंड। तो चमोली जिला में यानी नगरीकरण किया जा रहा था उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा, तो वनों का कटाई किया जा रहा था। तो जब वनों का कटाई किया जा रहा था तो उस उस स्थान के यानी स्थानीय जो लोग थे, जो भी स्थानीय लोग थे, क्या किया, वनों से जाकर चिपक गए यानी लिपट गए। देखिए आपको फिगर दिखा रहा है, अब देख सकते हैं यहाँ वनों से जाकर क्या हो गए, लिपट गए। कि अगर आपको वन को काटना यानी पेड़ पौधा को काटना होगा तो उससे पहले हमें काटना होगा। तो इसी को हम लोग बोलते हैं चिपको आंदोलन, यानी वनों से यानी पेड़ों से जाकर क्या हो गया, चिपक गए। तो सबसे पहले बोला गया कि अगर आप पेड़ को काटना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, हमें काटना होगा। और एक कौन है, इंदिरा गांधी। इस तरह से वनों से जाकर यानी चिपक गए ना पेड़ों से जाकर, तो इसी को हम लोग नाम दिए चिपको आंदोलन। क्या नाम दिए? चिपको आंदोलन। और ये कहाँ हुआ था? चमोली जिला। उस समय कहाँ पड़ता था? यूपी यानी उत्तर प्रदेश। अभी कहाँ यानी वर्तमान में उत्तराखंड में। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी थी। तो ये किससे संबंधित था? पर्यावरण संरक्षण। किससे संबंधित है? पर्यावरण संरक्षण। और इससे कौन जुड़े हुए थे? तो यूपीएससी में या बीपीएससी में प्रश्न पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन चिपको आंदोलन से जुड़े हुए नहीं थे। तीन व्यक्ति के नाम बताते हैं आपको, आप तो एक ही व्यक्ति के नाम जानते होंगे, सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा नाम तो आप सुने ही होंगे, सुंदरलाल बहुगुणा। तो यह नोट करिएगा, एक नाम लिखिएगा चंडी प्रसाद भट्ट, चंडी प्रसाद भट्ट, सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा, बहुगुणा, और एक लिखिएगा गौरा देवी। तो आपके एग्जाम में जो प्रश्न आएगा सुंदरलाल बहुगुणा ही प्रश्न आएगा। हो सकता है एग्जाम, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि किस तरह का प्रश्न पूछ रहा है, तो अगर ज़्यादा डिफिकल्ट प्रश्न करेगा तो ये नाम नहीं देकर चंडी प्रसाद भट्ट या गौरा देवी दे सकता है। लेकिन अभी तक जो पूछा गया यही पूछता है सुंदरलाल बहुगुणा, यानी चिपको आंदोलन से संबंधित कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा। लेकिन कभी कभी यूपीएससी और बीपीएससी में पूछ, पूछ देता है कि कौन चिपको आंदोलन से संबंधित नहीं है, तो तीन नाम ऐसा देगा और एक ऐसा देगा जो संबंधित नहीं है, आपको बताना होगा। तो हम देखिए ये देख कर नहीं पढ़ा कि आप किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करिए, ये आप क्लास बिल्कुल ले सकता है, आपके लिए एकदम अति महत्वपूर्ण है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने इनमें से किसके जन्म दिवस को प्रतिवर्ष पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्टार लगाइए इसको, क्योंकि 2021 में ही शुरू हुआ है। सुभाष चंद्र बोस 125वीं जयंती पर शुरू हुआ था और कब मनाया जाता है? 23 जनवरी। पराक्रम दिवस 23 जनवरी और 125वीं जयंती पे सुभाष चंद्र बोस। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस। फॉरवर्ड ब्लॉक का स्थापना सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस में। तो ये सब जो प्रश्न है इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सब पूछा जाएगा, ये जरूर आप याद रखिए पराक्रम दिवस, क्योंकि 2021 में ही शुरू हुआ है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, तो आपको ये बताना है किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय कर दिया गया। स्वामी विवेकानंद शिकागो में शामिल हुए थे विश्व धर्म सम्मेलन, और एक कब शामिल हुए थे?
ये कब शामिल हुए थे? अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन। और ये जब दूसरी बार गए थे सेकेंड विश्व धर्म सम्मेलन में 1902 में, शायद पेरिस या फ्रांस, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, 1902 में गए थे। दूसरा नहीं पूछा, पहला पूछ, पूछता है कि शिकागो में स्वामी विवेकानंद कब गए, यानी विश्व धर्म सम्मेलन अठारह सौ तिरानवे शिकागो में गए थे। फर्स्ट विश्व धर्म सम्मेलन में शामिल हुए थे कौन? स्वामी विवेकानंद। और जब 1902 में गए तो इनका क्या हो गया था? मृत्यु हो गया था वहीं। जब दूसरा सेकेंड विश्व धर्म सम्मेलन में गए थे 4 जुलाई 1902 को, और 4 जुलाई को ही मनाया जाता है अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस। ये हो गया स्वामी विवेकानंद। पंडित दीनदयाल आपको बताना है किस रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर किया गया। तो अगला प्रश्न पे चलते हैं। राज्यसभा संसद के कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? तो ऐसा प्रश्न बच्चों वाला प्रश्न है, छह वर्ष। कितना वर्ष? छह वर्ष। राज्यसभा किस में है? तो हम आपको बताया था सरला, सरला स से संसद 79, राज्य से राज्यसभा 80, ला से लोकसभा इक्यासी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न चलते हैं। और लोकसभा का कार्यकाल कितना? पांच वर्षों का। निम्नलिखित में से कौन सा आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है? तो जब भी आर्किमिडीज का बात है तो आपको याद रखना द्रव से संबंधित, यानी तैरना डूबना जो भी संबंधित है क्या आर्किमिडीज का सिद्धांत, उत्प्लावन बल जिसको हम कहते हैं, उत्प्लावन बल किसने दिया? आर्किमिडीज, उत्प्लावन बल। और ये क्या है? तो एक प्रकार का द्रव में लग, जैसे में आप किसी वस्तु को द्रव में डालिए तो तैरने लगता है। क्यों? क्योंकि एक बल लगता है द्रव में जिसको हम बोलते हैं उत्प्लावन बल। और यह खोज किसने किया? आर्किमिडीज ने। तो जब भी द्रव से संबंधित तैरता डूबता हुआ, तैरने का नियम, डूबने का नियम, यानी द्रव से रिलेटेड अधिकतर नियम जो आएगा आर्किमिडीज का सिद्धांत मार दीजिएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा, पूछ रहा है कि आधारित नहीं है, लैक्टोमीटर, दूध की शुद्धता, दूध की शुद्धता, तो दूध की शुद्धता किसके द्वारा मापा जाता है? लैक्टोमीटर से। तो अब बताइए दूध है जो लिक्विड है यानी द्रव है या नहीं है, तो इससे संबंधित आर्किमिडीज का सिद्धांत लागू होगा। तो लैक्टोमीटर क्या नापता है? दूध की शुद्धता। सीधा प्रश्न पूछेगा, दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से नापा जाता है। अगला कि जहाजों और पनडुब्बियों की डिजाइन, तो ये भी है जहाजों और पनडुब्बियों की डिजाइन, क्योंकि जहाज और पनडुब्बी कहाँ चलता है? द्रव यानी पानी में, समुद्र में। तो क्या होगा? ये भी संबंधित है आर्किमिडीज के सिद्धांत से, क्योंकि अगर डिजाइन सही से नहीं रहेगा तो क्या होगा, जो जहाज रहेगा पनडुब्बी वो डूब जाएगा। तो आर्किमिडीज के सिद्धांत पे भी काम करता है। हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर क्या है? द्रव्य घनत्व मापी। जो हाइड्रोमीटर है एक प्रकार का क्या है? तो हाइड्रोमीटर एक प्रकार का क्या है? हाइड्रोमीटर आपसे पूछेगा द्रव घनत्व मापी, या आप ये भी बोल सकते हैं उत्प्लावन घनत्व मापी। तो उत्प्लावन घनत्व मापी एक प्रकार का क्या हुआ? आर्किमिडीज के सिद्धांत से, यानी जो भी द्रव से संबंधित आए आर्किमिडीज आपको मार देना है। लेकिन एक अपवाद है, वैसलीन लगे, वैसलीन आप जो लगाते हैं वैसलीन चेहरा पे लगी सुई पानी पे तैरता जल पे, तो कौन सा नियम? पृष्ठ तनाव के कारण। ये आपको अपवाद याद रखना। बाकी सब क्या होगा आंसर? आर्किमिडीज। तो ये भी आर्किमिडीज के सिद्धांत पे काम करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए बी राइट आंसर क्यों होगा? पूछा कि नहीं आधारित है, यानी आर्किमिडीज के सिद्धांत पे आधारित नहीं है। हवाई जहाज के पंखों की डिजाइनिंग, तो अब बताइए कि जो हवाई जहाज है एरोप्लेन, ये कहाँ उड़ता है? पानी में या वायुमंडल में? तो आप बोलिएगा सर वायुमंडल में। तो आपको बताना है ये वायुमंडल के किस मंडल में हवाई जहाज उड़ता है। जैसे में होता है समताप मंडल, क्षोभ मंडल, आया मंडल, तो आपको बताना है किस मंडल में उड़ता है। तो इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। दस डिग्री चैनल, दस डिग्री चैनल, तो दस डिग्री चैनल जानने से पहले आप ये जानिए, देखिए यहां हो गया मिनिकॉय, मिनिकॉय द्वीप, मिनिकॉय, मालदीव, इसके बीच कौन सा है? आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल। और यहां हो जाएगा लक्षद्वीप, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप के बीच कौन सा है? 9 डिग्री चैनल। देखिए पूछेगा 8 डिग्री चैनल किसके बीच है? मालदीव और मिनिकॉय द्वीप। 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय और लक्षद्वीप। देखिए 9 डिग्री चैनल पूछेगा मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच है। 8 डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय। और लक्षद्वीप समूह में कुल कितने द्वीप है? 36। ये भी प्रश्न पूछेगा, इसको भी याद रखिएगा। प्रश्न पूछा अंडमान निकोबार द्वीप में, अंडमान और निकोबार यानी 10 डिग्री चैनल का है, तो ऊपर है अंडमान, ऊपर हम ए लिख रहे हो, नीचे एन, यानी अंडमान ऊपर और नीचे निकोबार, इसको कौन अलग करता है? 10 डिग्री चैनल। अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है? 10 डिग्री चैनल। आप हिंदी में लिख लीजिएगा निकोबार ऊपर अंडमान, इसको अलग कौन करता है? 10 डिग्री चैनल। और उनचाल, उनचास डिग्री समांतर रेखा किसको अलग करता है? तो कनाडा और यूएसए को। ये चार जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछेगा। फिर से एक बार देखिए, मालदीव और मिनिकॉय द्वीप को अलग करता 8 डिग्री चैनल, मिनिकॉय और लक्षद्वीप को अलग करता 9 डिग्री चैनल, अंडमान और निकोबार द्वीप को अलग करता 10 डिग्री चैनल। और ये प्रश्न पूछता भी है कि बंगाल के खाड़ी में कुल कितने द्वीप है? तो 572, इसको भी नोट करिए। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा कि 10 डिग्री जलसंधि इनमें से किससे संबंधित है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अगला प्रश्न पर चलते हैं। पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश का सर्वाधिक प्रख्यात शासक था? चालुक्य। तो फैक्ट प्रश्न है, आपको याद ही रखना पड़ेगा, चालुक्य। पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश का सर्वाधिक प्रख्यात शासक था? चालुक्य। देखिए हम आपको लोकेशन बता देते हैं ये सब का, लक्षद्वीप और मिनिकॉय का, क्योंकि आप लोकेशन हम बता दें तो जल्दी आसानी से याद हो जाता है। लोकेशन देखिए इसका, 1 मिनट, ये देखिए, ये आप जो देख रहे हैं कवरत्ती लक्षद्वीप का राजधानी है। तो प्रश्न ये भी पूछा था कि लक्षद्वीप का राजधानी कहाँ है? तो कवरत्ती।
ये लक्षद्वीप हो जाएगा और ये लक्षद्वीप है, इसके नीचे क्या है देखिए, इसके जो नीचे और नीचे जाइएगा मतलब इधर तो इधर पड़ेगा मालदीव और बीच में मिनिकॉय द्वीप ये हो जाएगा। और अंडमान निकोबार जब आप देखिएगा तो अंडमान निकोबार देखिए यहाँ है और दस डिग्री चैनल इस तरफ है, ये हो जाएगा अंडमान और ये हो जाएगा निकोबार द्वीप समूह। ये क्या है, ग्रेट निकोबार, और ग्रेट निकोबार में ही स्थित है भारत का दक्षिणतम बिंदु। ग्रेट निकोबार में स्थित है भारत का दक्षिणतम बिंदु। तो अगर ज़्यादा प्रश्न डिफिकल्ट करता है तो अंडमान निकोबार आप याद करके रखें कि भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह नहीं देता है, देगा ग्रेट निकोबार द्वीप समूह। तो आप आज से याद कर लीजिए कहाँ है ग्रेट निकोबार। तो हम लोग सीधा प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ थे तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पुलकेशिन द्वितीय। फैक्ट प्रश्न है, याद रखना पड़ेगा, चालुक्य वंश से संबंधित है। इनमें से कौन सा वैद्युत उपकरण जूल के तापन नियम पर आधारित नहीं है? तो ये जूल का तापन नियम क्या था? तो जब भी विद्युत धारा या करंट प्रवाहित किया जाए तो क्या होता है, उससे ऊष्मा जनरेट हो। किसी भी विद्युत उपकरण में करंट या विद्युत धारा प्रवाहित किया जाए तो क्या होना चाहिए, ऊष्मा उत्सर्जित हो। तो यही नियम क्या कहलाता था, जूल का तापन का नियम। जूल का तापन का नियम था कि अगर करंट या विद्युत धारा हम लोग प्रवाहित करेंगे तो ऊष्मा उससे जनरेट होना चाहिए या निकलना चाहिए। तो अब बताइए, कभी स्विच जो देखे हैं, स्विच, उससे ऊष्मा जनरेट होता है? जो स्विच जो ऑफ ऑन करते हैं, ऊष्मा जनरेट होगा तो जाएंगे स्विच ऑफ ऑन करने तो हाथे जल जाए, तो मम्मी हाथ जल गया, तो जनरेट उससे क्या होता है, ऊष्मा जनरेट नहीं होता। तो यहाँ आपको सिर्फ अगर परिभाषा मालूम है तो आसानी से कर लीजिएगा। तो पूछा कौन आधारित नहीं है, सिंपल प्रश्न है, ऑप्शन नंबर विद्युत पलंग एवं स्विच। प्लग, प्लग जो होता है, पलंग लिख दिया, प्लग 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 जो, अरे क्या बोलते हैं इसको, चार दो को जो नहीं रहता पिन जो प्लग हम लोग लगाते हैं वही प्लग है। स्विच, ये सबसे क्या ऊष्मा जनरेट नहीं होता। इलेक्ट्रिक केतली, इलेक्ट्रिक केतली यानी केतली जो गर्म होता है, विद्युत, इलेक्ट्रिक केतली। इलेक्ट्रिक आयरन, तो आयरन आप समझ ही रहे, विद्युत परिपथ में प्रयुक्त फ्यूज, इससे भी ऊष्मा जनरेट होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ स्विच सब आसानी से कर लीजिएगा कि जिससे ऊष्मा जनरेट होता है यानी हीट, वो जूल के तापन का नियम पर आधारित है, नहीं होता नहीं है। तो स्विच से कभी भी ऊष्मा जनरेट नहीं होता है, ये हम लोग बहुत ही अच्छे तरह से जानते हैं और डेली ये हम लोग का लाइफ में यूज है।
तो इसलिए हम लोग इसका आंसर राइट कर लेंगे ऑप्शन नंबर बी, कौन आधारित नहीं है तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जे डब्ल्यू मोचली लिखा, जे डब्ल्यू मोचली और जे प्रेस्पर इकर्ट द्वारा निर्मित प्रथम यांत्रिक पुर्जों रहित कंप्यूटर का नाम क्या था? तो फैक्ट प्रश्न है सब, ये आपको याद ही रखना पड़ेगा। E N I A C, E N I A C नाम था। तो कभी-कभी कुछ प्रश्न पूछ दे रहा है ऐसा कि जो आप उसको आसानी से मतलब नहीं कर सकते हैं। मार्च 2021 में इनमें से किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों ने 2048 के ओलंपिक में बीड करने की घोषणा की? बीड आप समझते हैं, बीड, बीड करने की घोषणा की। अब आप, आप कभी बीड किए हैं? बीड, बीड नहीं समझते हैं, बीड बोली, नीलामी, ये सब समझते हैं, नीलामी या बोली लगाना, नीलामी, वही क्या है बीड। तो बीड करने की घोषणा की किस ओलंपिक में, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने? तो किसने किया? दिल्ली। यानी ये प्रश्न बोल रहा है कि मार्च 2021 में, फिर से समझिए, मार्च 2021 में इनमें से किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने 2048 के ओलंपिक में बीड करने की घोषणा की, यानी 2048 के ओलंपिक में बोली लगाने की घोषणा की। समझ रहे हैं, बोली, आप बोली समझते हैं ना, या नीलामी जिसको हम कहते हैं, नीलामी लगाने की घोषणा की, तो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है? दिल्ली। तो इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? गूगल। गूगल एक प्रकार का क्या सर्च इंजन है। गूगल में हम लोग सर्च करते हैं, एक प्रकार का वेब ब्राउजर नहीं है। गूगल क्या है? सर्च इंजन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। और बाकी ओपेरा, मोजिला फायरफॉक्स, सफारी, सब क्या है? Web browser. ग्रामीण क्षेत्रों के ऐसे व्यक्तियों और समुदायों को पुरस्कृत करने के लिए भारत सरकार द्वारा किस पुरस्कार की स्थापना की गई है जिन्होंने वन्य जीवन के संरक्षण में असाधारण साहस एवं समर्पण का प्रदर्शन किया है? तो कौन थी? अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार। तो अमृता देवी बिश्नोई के नाम पे अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार का गठन किया गया, स्थापना किया गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Sunderlal Bahuguna, तो ये भी संबंधित है किससे? पर्यावरण संरक्षण से, जो अभी आपको तुरंत बताया, चिपको आंदोलन।
नाटो, नाटो नाटो का फुल फॉर्म सीधा पूछेगा, नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं, द लगा देंगे कि the North Atlantic Treaty Organisation किस प्रकार का संगठन है, तो अंतर सरकारी। किस प्रकार का संगठन है? अंतर सरकारी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ? ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स, एक यहाँ बेल्जियम, एक कहाँ पड़ता है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ये कहाँ पड़ता है? बेल्जियम में ब्रुसेल्स। हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स। स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस में। तो स्थापना आपको ज़्यादा याद नहीं रखना, आपको याद रखना कि हेडक्वार्टर कहाँ? ब्रुसेल्स बेल्जियम। और नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है? द नॉर्थ, या ये भी याद रखें ना, नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, अंतर सरकारी सैन्य संधि। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। अंतर सरकारी कहने का मतलब एक प्रकार का संधि, संधि का मतलब होता है मिलना, यानी दो, दो या दो से अधिक लोगों का मिलन को क्या कहते हैं हम लोग? संधि कहते हैं। तो संधि का मतलब होता है मिलना। तो नाटो का फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, हेडक्वार्टर याद रखिएगा, ये किस प्रकार का संगठन है, तो अंतर सरकारी सैन्य संधि। तो अगला प्रश्न पे चलते हैं, यानी उसका फुल फॉर्म होता है जहां बहुत सा देशों का मिलन होता है, यानी संगठन, वही क्या संधि एक प्रकार का है, अंतर सरकारी संधि। इनमें से कौन सा देश 2023 में एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा? तो सीधा ऐसा प्रश्न, फैक्ट प्रश्न है, याद रखना पड़ेगा कि 2023 में एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट का मेजबानी कौन करेगा? चीन करेगा, वही चमगादड़ चीन, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2020 में नासा ने सिग्नस अंतरिक्ष यान का नाम किस अंतरिक्ष यात्री के नाम पर रखा है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कल्पना चावला। किसके नाम पर है? तो कल्पना चावला। किस नवरत्न कंपनी को सामान्यतः बीजाग स्टील, तो सीधा प्रश्न पूछेगा, इसको सिर्फ आपको याद रखना कि बीजाग स्टील के नाम से किसे जाना जाता है? तो राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। किसको जानते हैं? राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? केरल के मालाबार तट पे। ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्कीस से बाईस में हुआ था।
उन्नीस सौ इक्कीस से बाईस में। इसका right answer option number D. कहाँ हुआ था? केरल के मालाबार तट पे मोपला विद्रोह उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में हुआ था। प्रसिद्ध संगाई महोत्सव, प्रसिद्ध संगाई संगई महाउत्सव पूर्वोत्तर भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाने वाला एक वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव है? तो उत्तर भारत दिया तो सभी ऑप्शन उत्तर भारत ही है, आप इससे आंसर नहीं छाड़ सकते। इसका आंसर क्या हो जाएगा? मणिपुर। आप याद रखिएगा मणिपुर इंपॉर्टेंट है। ढक्कन के पठार के अधिकांश हिस्से में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? ढक्कन का पठार आप देख रहे हैं या बताना पड़ेगा आपको लोकेशन से। जो आप महाराष्ट्र देख रहे हैं, कर्नाटक वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, आंध्र प्रदेश, वो सब दोनों बीच में जो आप देख रहे हो वही क्या ढक्कन का पठार का एरिया है। जो सतपुड़ा श्रेणी का आप नीचे जब जाइएगा तो वही क्या ढक्कन का पठार। तो काला मिट्टी यानी काली मिट्टी, ऑप्शन नंबर ए, ढक्कन के पठार में पाई जाती है काली मिट्टी। क्यों क्यों पाया जाता है? जो काली मिट्टी है किसके लिए उपजाऊ है? काली मिट्टी यानी कॉफी के लिए। किसके लिए? कॉफी के लिए। तो जहां भी विस्फोट होगा, ज्वालामुखी विस्फोट होगा, वहां क्या होगा? काली मिट्टी पाया जाएगा। कहाँ होगा ज्वालामुखी विस्फोट? जहां जो भी सागर यानी समुद्र के किनारे वहां होगा। तो जो केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, ये सब क्या ज्वालामुखी विस्फोट होता है, तो वहां पाया जाएगा काली मिट्टी। और काली मिट्टी में होता है क्या? तो कॉफी। तो सर्वाधिक कॉफी कहाँ होता है? कॉफी कहाँ बताएंगे? कर्नाटक। कॉफी कर्नाटक। तो आप इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न चलते हैं। रुद्रेश्वर मंदिर या रुद्रेश्वर मंदिर या यहाँ पे क्लीन दिखाई नहीं दे रहा, लिख रहा हजारों खंभों वाला मंदिर रुद्रदेव द्वारा बनाया गया था। रुद्रदेव का संबंध किससे है? तो यहाँ से तीन प्रश्न पूछेगा। पहला कि रुद्रेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनाया गया? रुद्रदेव के द्वारा बनाया गया। और किससे संबंधित है? काकतीय वंश, काकतीय वंश से संबंधित है। कौन? तो रुद्रदेव। रुद्रदेव ने बनाया रुद्रेश्वर मंदिर। इस तरह से आप याद रखिएगा, रुद्रदेव ने बनाया रुद्रेश्वर मंदिर और एक किससे संबंधित है? काकतीय वंश। अगला प्रश्न क्या है? तो देखिए यहाँ पे लोकेशन है, आपको बता रहे वन मिनट। जो ढक्कन का पठार है, ये जो आप एरिया देख रहे हैं, ये जो आप एरिया देख रहे हैं, ये जो एरिया, ये क्या है, ढक्कन का पठार है। ये जो आप एरिया देख रहे हैं यहाँ पे, ये सब क्या है, ढक्कन का पठार है। तो यही है ढक्कन का पठार। तो जो भी आज हम लोग प्रश्न को कलेक्ट किए थे ये समाप्त हो गया। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों पास भी शेयर करें। आज ज़रूर आप अपने दोस्तों पर शेयर करिए और दोस्तों को बताइए और जोड़िए। हम लोग जितना ज़्यादा फैमिली, जितना ज़्यादा से ज़्यादा उतना मज़ा आएगा पढ़ने में। तो आप दोस्तों को जोड़िए और दोस्तों को बताइए। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें। और इसका पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या आप जिस तरह से प्लेलिस्ट में जाते हैं उसी तरह से और आगे जाइएगा तो आपको मिलेगा अबाउट, वहाँ से आपको जाना नीचे, जिस तरह का टेलीग्राम का लोगो होता है उसी तरह का टेलीग्राम का लोगो है। टेलीग्राम पे क्लिक करिएगा, सीधा आप ज्वाइन हो जाइएगा। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक लिए अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।